हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल lt tailors में। दोस्तों मेरा नाम है शाहिद। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को स्लिम फिट यानी टाइट फिटिंग कुर्ते की कटिंग करना बताएंगे। तो फ्रेंड्स वैसे तो हमारे चैनल पर बहुत सारे वीडियो कुर्ते के पड़े हुए हैं, लेकिन इसमें जो हम आपको कटिंग बताएंगे वो उससे थोड़ी सी हटकर होगी। तो एक नया तरीका हम आपको कुर्ते की कटिंग करने का बताएंगे। तो इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे, जितने भी फार्मूले होते हैं, किन किन फार्मूलों से हमारे कुर्ते की कटिंग होती है, तो इस वीडियो में हम वो सारे फार्मूले आपको बताएंगे। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा, एक ही बार में आपको इसकी जो कटिंग है वो समझ में आ जाएगी। फिर भी आपको कहीं भी कोई समस्या लगे या आपको कहीं पर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए मैसेज भी कर सकते हैं। दोस्तों कोशिश करेंगे कि हम आपके मैसेज का रिप्लाई जल्द से जल्द दे सकें। तो फ्रेंड्स इस कुर्ते की कटिंग करने के लिए हमने जो कपड़ा लिया है वो कपड़ा लिया है हमने तीन मीटर। इसमें जो हमारी लेंथ है वो इकतालीस इंच है, जो हमारी लेंथ है आराम से निकल आएगी। तो फ्रेंड्स इस कुर्ते की कटिंग करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसका मेज़रमेंट समझ लेते हैं। इकतालीस इंच इसकी लंबाई है, सत्रह इंच तीरा है यानी शोल्डर, अड़तीस इंच इसका चेस्ट है और सैंतीस इंच इसका पेट है यानी स्टोमच, और बाजू की लंबाई जो है वो पच्चीस इंच है, कॉलर इसका साढ़े पंद्रह इंच है। तो दोस्तों किस तरह से हम कपड़े को बिछाते हैं फोल्ड करके, तो चलिए वो समझ लेते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारा ये फैब्रिक है, इसको हम क्या करेंगे, उल्टा फोल्ड करके हम बिछाएंगे। अब किस तरह से हमें इसको बिछाना है, तो दोस्तों इसमें से आप ये देखिए कि कौन सा मेज़रमेंट आपका सबसे ज़्यादा है। तो जैसे आपका चेस्ट का मेज़रमेंट ज़्यादा है या आपका पेट का मेज़रमेंट ज़्यादा है, तो उसके हिसाब से आप उसका वन फोर्थ करेंगे, प्लस इसमें ढाई इंच से लेके तीन इंच की लूजिंग ऐड करके कपड़े को फोल्ड करके बिछा लेंगे। और दोस्तों जैसे आप बॉटम के हिसाब से कपड़े को बिछाना चाहते हैं तो जितना भी आपका बॉटम है तो उसका हाफ करेंगे, प्लस उसमें एक इंच से लेके डेढ़ इंच की लूजिंग ऐड करके कपड़े को बिछा लेंगे। लेकिन दोस्तों आप चेस्ट से या स्टोमच के हिसाब से कपड़े को फोल्ड करके बिछाएं। तो इस तरह से हमने कपड़े को फोल्ड करके बिछा लिया है। जो सीधा वाला हिस्सा है वो हमारा अंदर की तरफ है, उल्टे हिस्से पर मार्किंग होती है। तो हम एक बार आपको नाप कर दिखा देते हैं किस तरह से हमने फोल्ड करके बिछाया हुआ है। इसका जो चेस्ट है वो है अड़तीस इंच, अड़तीस का फोर्थ भाग करेंगे तो हमारा हुआ साढ़े नौ इंच, प्लस इसमें हमने जो लूजिंग ऐड की है उसको भी देख लेते हैं। तीन इंच की हमने लूजिंग इसमें ऐड करके कपड़े को फोल्ड करके बिछा लिया है। अब इसकी हम मार्किंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक ऊपर से मार्क करेंगे। दोस्तों ये मार्क हमारा कपड़े को सीधा करने के लिए लगाया जाता है। इस तरह से हमने मार्क कर लिया है। लंबाई का निशान लगाएंगे तो लंबाई है इकतालीस इंच।
अब दोस्तों हम एक मार्क और लगाएंगे, तो वो मार्क लगाएंगे हम बॉटम फोल्ड करने के लिए। इसका जो बॉटम फोल्ड होगा वो नाखूनी फोल्ड होगा, तो आप पौन इंच तक भी रख सकते हैं इस मार्जिन को, लेकिन हम इसमें हाफ इंच का मार्जिन ही ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स अब हम इसमें आर्मोल का निशान लगाएंगे। तो आर्मोल का निशान हम किस तरह से लगाते हैं, तो आर्मोल का निशान जो है वो हमारा सीने का वन फोर्थ करके लगाया जाता है। जितना भी आपका सीना है उसका फोर्थ भाग करेंगे, यानी उसमें चार का भाग देंगे। तो इसका हमारा जो सीना है वो अड़तीस इंच है, तो अड़तीस को हम फोर्थ भाग में डिवाइड करेंगे तो हमारा हुआ साढ़े नौ इंच। तो हम इसमें साढ़े नौ इंच पर मार्किंग नहीं करेंगे क्योंकि हम इसको टाइट फिटिंग पर कर रहे हैं कटिंग। तो इसमें हम क्या करेंगे, पौन इंच से लेके एक इंच तक हम माइनस कर देंगे इसमें। तो हम इसमें जो माइनस करेंगे वो करेंगे पौन इंच। तो इस तरह से हम पौने नौ इंच पर मार्किंग करेंगे। अब दोस्तों हम इसके शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो शोल्डर है इसका सत्रह इंच, तो सत्रह तो सत्रह को हम हाफ करेंगे तो हमारा हुआ साढ़े आठ इंच। प्लस हम इसमें हाफ इंच का मार्जिन लेकर इसमें हम मार्किंग कर देंगे। तो इस तरह से हम नौ इंच पर इसमें मार्किंग कर लेंगे। हाले का मार्क करेंगे तो हाले का मार्क हम किस तरह से करते हैं, तो हाले का मार्क हमारा दो तरीकों से लगाया जाता है। जैसे आपका चेस्ट जितना भी है उसका आप बारहवां हिस्सा करेंगे, यानी जितना भी आपका चेस्ट है तो उसमें आप बारह का भाग करेंगे, तो जितना भी आपका निकल कर आएगा तो उस तरह से हम हाले का मार्क कर लेंगे। अब दोस्तों दूसरा हमारा जो तरीका होता है, जैसे आपने कस्टमर का कॉलर नापा हुआ है और जितना भी कस्टमर का कॉलर है तो उसमें हम क्या करेंगे, उसका पांचवा भाग करेंगे। तो इस तरह से हमारा जो है मार्किंग की जाती है। अब दोस्तों हम जो आपको तरीका बताते हैं अपनी हर वीडियो में, तो उस तरह से हम मार्किंग करते हैं। तो जैसे हमने यहाँ से ढाई इंच पर मार्क कर लिया और यहाँ से हमने ढाई इंच पर मार्क कर लिया, तो इससे क्या होगा दोस्तों, जैसे हमारा हाला छोटा है इसको हम काट कर बड़ा तो कर सकते हैं, लेकिन बड़ा हा, बड़े हाले को हम छोटा नहीं कर सकते हैं। तो हम इसमें जो मार्किंग है वो कम पर ही करते हैं। तो फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, यहाँ से जो है मार्किंग करेंगे वो करेंगे पौने तीन इंच पर, और यहाँ पर जो मार्किंग करेंगे वो करेंगे ढाई इंच पर। ताबीज का निशान लगाएंगे तो ताबीज का निशान हम यहाँ से लगाएंगे साढ़े ग्यारह इंच पर। जैसे आपको बारह इंच पर रखना है या साढ़े बारह इंच पर रखना है तो इसी तरीके से आप मार्किंग करेंगे। तो इस तरह से मार्क कर लिया है। अब हम यहाँ से हाफ इंच पर मार्क करेंगे एक।
ये हमारे ताबीज़ का मार्क है यानी फ्लैकेट का, तो इस तरह से हमें मार्क कर लेना है। अब दोस्तों हम इसका जो शोल्डर है वो डाउन किस हिसाब से करते हैं और कितना डाउन करते हैं। जैसे आप नॉर्मल फिटिंग के कुर्ते की कटिंग कर रहे हैं या लूज़ फिटिंग के कुर्ते की कटिंग कर रहे हैं, तो क्या करेंगे दोस्तों, हम इसमें जो डाउन करेंगे कंधी को वो करेंगे सवा एक इंच। और जैसे आप थोड़ा सा फिटिंग कुर्ते की कटिंग कर रहे हैं तो हम उसमें जो कंधी डाउन करेंगे वो डेढ़ इंच करेंगे। और जैसे हम स्लिम फिट टाइट फिटिंग का kurta cutting कर रहे हैं तो इसमें हम जो कंधी डाउन करेंगे वो करेंगे पौने दो इंच। अब फ्रेंड्स हम यहाँ पर जो है मार्किंग किस हिसाब से करेंगे, इसको हमें अंदर कितना रखना है। दोस्तों अंदर रखने से क्या होता है, तो जैसे दोस्तों आपकी साइड में सिलवट पड़ती है, आर्मोल में झोल आती है और अच्छी तरीके से आपका जो आर्मोल है नहीं बैठता है, तो आपको एकदम अच्छी तरीके से फिटिंग चाहिए तो आपको जो है यहाँ पर जो मार्क है वो अच्छी तरीके से लगाना होगा, तभी आपका जो आर्मोल है वो फिटिंग में आएगा। तो किस तरह से हम मार्किंग करते हैं चलिए वो देखते हैं। तो दोस्तों जैसे आपका जितना भी शोल्डर है उसका हाफ करेंगे, तो इसका जो शोल्डर है वो है सत्रह इंच, तो सत्रह का हाफ करेंगे तो हमारा हुआ साढ़े आठ इंच। प्लस हम इसमें क्या करेंगे, हाफ इंच से लेके पौन इंच इसमें माइनस कर देंगे, तो हम यहाँ पर माइनस कर देंगे पौन इंच, क्योंकि हम इसको टाइट फिटिंग का कटिंग कर रहे हैं। अब दोस्तों हम इसके सीने का मार्क करेंगे यानी चेस्ट का मार्क करेंगे, तो चेस्ट इसका है अड़तीस इंच, तो अड़तीस इंच को हम क्या करेंगे फोर्थ भाग में डिवाइड करेंगे, तो हमारा हुआ साढ़े नौ इंच। प्लस हम इसमें क्या करेंगे, जैसे आपको लूज कुर्ते की कटिंग करना है तो आप क्या करेंगे, वन फोर्थ करके आप दो इंच से लेके ढाई इंच का मार्जिन ऐड कर लेंगे लूज कुर्ते के लिए। और जैसे आपको थोड़ा सा नॉर्मल फिटिंग का चाहिए तो आप उसमें पौने दो इंच से लेके दो इंच तक मार्जिन ऐड कर सकते हैं वन फोर्थ करके। अब दोस्तों इसको हमें स्लिम फिट यानी स्किन फिट कुर्ते की कटिंग कर रहे हैं, तो हम इसमें क्या करेंगे, इसमें हम वन फोर्थ किया हमने, प्लस हम यहाँ पर सवा एक इंच का मार्क करेंगे। तो इस तरह से हमने चेस्ट का मार्क कर लिया है। अब दोस्तों हम इसके पेट का मार्क करेंगे यानी स्टोमच का। तो स्टोमच का मार्क किस तरह से किया जाता है, तो दोस्तों इसके भी दो तरीके होते हैं। पहला हम जो तरीका है वो समझ लेते हैं। तो हमारा जो पहला तरीका होता है, हम क्या करेंगे, यहाँ से छः इंच से लेके साढ़े छः इंच पर एक मार्क करेंगे। आप सात इंच पर भी कर सकते हैं।
इस तरह से हमने मार्क कर लिया है। अब दोस्तों हम आपको दूसरा तरीका बता देते हैं कि आपको पेट का मार्क किस तरह से लगाना है। तो जैसे आपने आर्मोल का मार्क कर लिया है और जैसे हिप का मार्क कर लिया है, तो क्या करेंगे, आपको आप इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद इसका हाफ कर लेंगे। इस तरह से हाफ करने के बाद आप इस तरह से मार्किंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे दो तरीके से स्टोमच का मार्क किया जाता है। अब हम इसमें हिप का मार्क करेंगे। तो हमें हिप का मार्क किस तरीके से करना है, तो हिप के मार्क करने के दो तरीके होते हैं। तो किस तरह से करेंगे, चलिए अब दोस्तों पहला हम तरीका समझ लेते हैं। हम क्या करेंगे, हम ये जो हमारा आर्मोल वाला मार्क है यहाँ से क्या करेंगे, हम साढ़े चौदह इंच या पंद्रह इंच पर मार्किंग कर लेंगे। तो इस पर हम पंद्रह इंच पर इस तरह से मार्किंग कर लेते हैं। तो ये तो हमारा पहला तरीका हुआ। अब दूसरा तरीका हमारा ये हुआ कि हम इस वाले मार्क से आठ इंच पर या नौ इंच के बीच में मार्किंग करेंगे। तो इसमें हम जो मार्किंग है वो साढ़े आठ इंच पर कर लेते हैं। इस वाले निशान से, जो स्टोमच का हमारा निशान है इस वाले मार्क से, तो इस तरह से हमने साढ़े आठ इंच पर मार्क किया हुआ है। इस मार्क को हम सीधा कर लेते हैं। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को लास्ट तक देखें। आपको एक ही बार में इसकी जो कटिंग है वो समझ में आ जाएगी। फिर भी आपके मन में कहीं भी कोई क्वेश्चन है या कहीं पर डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए मैसेज भी कर सकते हैं। और दोस्तों आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल lt tailors को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास में लगी हुई बेल आइकन यानी घंटी के बटन को भी ऑन कर दें, जिससे आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। अब दोस्तों हिप पर हम मार्क करेंगे तो हिप पर मार्क किस तरीके से करते हैं, तो दोस्तों क्या करेंगे, इस वाले मार्क को हम नापेंगे। जितना भी हमारा ये मार्क आ रहा है तो उतना ही मार्क हम यहाँ पर लगा देंगे। तो इसमें हम ये समझ लेते हैं कि बहुत से लड़के यहाँ पर हिप पर टाइट फिटिंग का कुर्ता मांगते हैं और बहुत से लूज़ यहाँ पर पहनना पसंद करते हैं। तो जैसे आपको यहाँ हिप पर टाइट करना है तो आप क्या करेंगे, जितना भी आपका यहाँ पर मार्क किया हुआ है उसे आप हाफ इंच माइनस कर देंगे, तो इससे तो आपका जो है टाइट फिटिंग हो जाएगा। और जैसे आपको यहाँ पर ढीला पहनना है तो आप इसमें हाफ इंच प्लस कर, कर देंगे। अब दोस्तों हम स्टोमच का मार्क कर लेते हैं यानी पेट का। तो इसका जो पेट है वो है सैंतीस इंच। तो सैंतीस को हम फोर्थ भाग में डिवाइड करेंगे तो हमारा हुआ सवा नौ इंच। प्लस हम इसमें जो लूजिंग ऐड करेंगे वो करेंगे सवा एक इंच की, इस तरह से। बॉटम पर मार्क करेंगे तो बॉटम पर किस तरह से मार्क करेंगे, तो इस वाले मार्क को हम नापेंगे और इसमें हम पौन इंच से लेके एक इंच मार्जिन का ऐड कर देंगे।
यहाँ पर हम हाफ इंच का मार्क करेंगे एक। ये मार्क हमारा बॉटम को शेप देने के लिए होता है, जिससे हमारे बॉटम लटकता नहीं है। तो इस तरह से हम इसको रखेंगे और यहाँ पर राउंड दे देंगे इस तरह से। अब हम इसमें पॉकेट का मार्क करेंगे। तो पॉकेट का मार्क करने के लिए हम यहाँ से एक मार्क लगाएंगे, दो इंच या पौने दो इंच पर भी लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पर मार्क कर लेते हैं पौने दो इंच पर। इस वाले मार्क से क्या करेंगे, हम पॉकेट का जो मुंह रखेंगे वो रखेंगे साढ़े छः इंच की। तो इस तरह से हमारा ये मार्क यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ से हमारी जो है पॉकेट अटैच हो जाएगी। जितना भी कॉलर है आपको लिख लेना है। इस तरह से हमारे फ्रंट पार्ट में मार्किंग हो गई है। इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। इस तरह से हमारे फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। अब दोस्तों बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो जिस तरह से हमने फ्रंट पार्ट के लिए कपड़े को फोल्ड करके बिछाया हुआ था, उसी तरीके से हम कपड़े को फोल्ड करके बिछा लेते हैं। इस तरह से हमने पार्ट को बिछा लिया है। बिछाने के बाद दोस्तों जो हमने फ्रंट पार्ट का पल्ला कट किया हुआ है उसको हम इसके ऊपर बिछाएंगे। अब दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि हम इसकी जो बैक है वो ढाई इंच से लेके तीन इंच बड़ी बिछाएंगे, यानी कपड़े को बढ़ाकर बिछाएंगे, क्योंकि इसमें हमारा कोई बैक में तीरा नहीं डलता है, बैक हमारी सलग करती है। तो इसके लिए हमें कपड़े को ज़्यादा रखना होता है। अब दोस्तों इसमें हम मार्किंग करेंगे तो हम एक मार्क यहाँ से जो लगाएंगे वो लगाएंगे सवा दो इंच पर, और यहाँ से भी हम सवा दो इंच पर एक मार्क कर लेंगे। यहाँ से हम इसको इस तरह से क्रॉस में करेंगे और यहाँ से इस तरह से सीधा कर देंगे हम इसको। अब इसके हाले का मार्क करेंगे तो इसका जो हम हाला डाउन करेंगे नीचे की तरफ वो करेंगे हम पौने दो इंच का। और फ्रंट पार्ट में जो हमने यहाँ पर साइड से जो निशान लगाया था वो तीन पौने तीन इंच पर लगाया हुआ था, तो उतना ही मार्क हम यहाँ पर कर लेंगे। तीरे का निशान लगाएंगे शोल्डर का, तो शोल्डर है हमारा सत्रह इंच, तो सत्रह का हाफ करेंगे साढ़े आठ इंच प्लस हाफ इंच का मार्जिन ऐड करके इसमें मार्किंग कर लेंगे।
यहाँ पर हम किस तरह से मार्किंग करते हैं, जैसे आपको बैक में fitting रखना है तो आप क्या करेंगे, यहाँ से पौने इंच पर मार्क करेंगे। और दोस्तों जैसे आपको बैक में इसे लूज़ में रखना है तो आप क्या करेंगे, तो आप यहाँ से सवा एक इंच पर मार्क कर सक एक इंच पर भी मार्क कर सकते हैं और सवा एक इंच पर भी मार्क कर सकते हैं। तो इसको हम fitting में रखेंगे तो हमने जो मार्क किया है वो पौने एक इंच किया हुआ है। इसको हम इस तरह से सीधा कर रखेंगे और यहाँ से अच्छी तरीके से राउंड बनाकर शेप दे देंगे। इसकी भी हमारी जो है मार्किंग हो गई है, इसकी भी हम कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरह से हमारी बैक पार्ट की और फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। दोस्तों इन मार्कों पर हम चटका लगा लेते हैं। अब दोस्तों हम इसकी बाजू की कटिंग करेंगे। तो बाजू कटिंग करने के लिए हमारे दो तरीके होते हैं, दो तरह से हम बाजू की कटिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों पहला जो तरीका होता है, तो कपड़े को हम इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद दोस्तों हम इस तरह से फोल्ड करके इस पर मार्किंग कर लेते हैं। तो इस तरह से भी हम निकाल सकते हैं बाजू को, लेकिन हमारा जो दूसरा तरीका होता है उस तरह से हम बाजू को निकालेंगे। तो कपड़े को हम इस तरह से लेंगे, लेने के बाद क्रॉस में फोल्ड करके हम बिछाएंगे। तो आप जैसे बाजू की इस तरह से कटिंग करेंगे तो जैसे आपके पास कपड़ा कम भी है तो आपकी जो बाजू है वो अच्छी तरीके से निकल आएगी। जैसे हमने इसको फोल्ड करके बिछा लिया है। बिछाने के बाद एक मार्क हम ऊपर से करेंगे। अब बाजू की लंबाई का निशान लगाएंगे। तो बाजू की जो लंबाई है वो है 25 इंच। तो 25 इंच में क्या करेंगे, हम हाफ इंच प्लस करके मार्क करेंगे, क्योंकि हमारा जो बाजू जब हम चढ़ाएंगे तो उसमें मार्जिन के लिए जाएगा। तो इस तरह से हम साढ़े पच्चीस इंच पर मार्क करेंगे। और यहाँ पर हम एक मार्क और कर लेंगे, वो करेंगे हम डेढ़ इंच का। ये हमारा बाजू को फोल्ड करने के लिए मार्जिन है, इसको आप बढ़ा भी सकते हैं। बाजू की मोहरी का निशान लगाएंगे तो बाजू की जो मोहरी रखेंगे वो हम रखेंगे 11 इंच। तो इस तरह से 11 का हाफ करेंगे तो हमारा हुआ साढ़े पाँच इंच प्लस हाफ इंच का मार्जिन इसमें ऐड करेंगे। तो इस तरह से हम 6 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब दोस्तों इसकी हम बाजू में किस तरह से डाउन करते हैं, तो क्या तरीका होता है बाजू को डाउन करने का। तो दोस्तों बाजू को हम दो तरीके से डाउन करते हैं। तो पहला जो हमारा तरीका होता है तो हम क्या करेंगे, इस तरह से हम साढ़े तीन इंच पर या चार इंच पर एक मार्क लगाएंगे।
दोस्तों जैसे ही हमने उसका जो हाला काटा हुआ था वो पौने नौ इंच काटा हुआ था, तो इस तरह से हम पौने नौ इंच पर मार्किंग कर लेंगे। तो पहला तो हमारा ये तरीका हुआ। अब दूसरा जो हम तरीका आपको बताते हैं वो सबसे सिंपल तरीका है। तो दोस्तों जैसे आपने पौने नौ इंच हाला काटा हुआ है तो आप लोग क्या करेंगे, यहाँ से जो मार्क करेंगे पौने नौ इंच में हाफ इंच ऐड करेंगे या आप पौन इंच ऐड कर लेंगे, तो साढ़े नौ इंच पर मार्क यहाँ करेंगे और क्रॉस में हम दस इंच पर मार्क इस वाले मार्क के बिल्कुल ठीक सामने यहाँ पर लगा लेंगे। तो इस तरह से हमारा जो है मार्क किया जाता है। अब इसमें हम शेप किस तरह से देंगे, तो शेप देने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से हम एक मार्क लगाएंगे ढाई इंच पर या तीन इंच पर। तो इस तरह से हम तीन इंच पर मार्क करेंगे। इतना जो हमारा मार्क है वो बिल्कुल स्ट्रेट रहता है और यहाँ से हम इस तरह से राउंड बनाते हुए बाजू में शेप दे देते हैं इस तरह से। तो इस तरह से हमने इसकी मार्किंग कर ली है, इसकी भी हम कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरह से हमने बाजू को कटिंग कर लिया है। अब इसी बाजू की मदद से हम दूसरी बाजू को भी कटिंग कर लेते हैं। बिछाने के बाद क्या करेंगे, ये जो हमारी बाजू कटिंग की हुई है इसको हम इसके ऊपर बिछा देंगे। ये जो सीधे वाले हिस्से हैं वो हमारे अंदर की तरफ हैं। तो इस तरह से हमने इसको बिछा लिया है, इसकी भी हम कटिंग कर लेते हैं, फिर अब आपको बताते हैं। तो इस तरह से हमारे बाजू की कटिंग हो गई है। अब दोस्तों इसमें हमें फ्रंट पार्ट की तरफ गड्ढा देना होता है। तो किस तरह से हम गड्ढा देंगे, तो हम यहाँ से राउंड बनाकर अच्छी तरीके से इसमें जो है गड्ढा दे देंगे। अब दोस्तों एक बार हम इसको इस तरह से रखेंगे और इसमें हम देखेंगे इसकी जो शेप है बैक की वो सही है कि हमें थोड़ा सा चेंजिंग करना है। तो इसकी जो शेप है थोड़ी सी हमें चेंजिंग करनी है, जो हल्का सा हमें इसको और कट कर देना है। तो इस तरह से हमने इसको कट कर लिया है। हम यहाँ पर मार्क कर लेते हैं, यानी चटका लगा लेते हैं। अब दोस्तों इसका जो हमें मोरी है वो रखना है, वो है ग्यारह इंच।
तो इस तरह से हम इसको लिख लेंगे। जितनी भी आपकी मोरी हो उस तरह से आप इसको लिख लेंगे। तो इस तरह से हमारी बाजू की कटिंग हो गई है। अब दोस्तों इसकी हम साइड पॉकेट की कटिंग करेंगे। जो हमारा बचा हुआ कपड़ा है इसको हम ले लेंगे। लेने के बाद दोस्तों इस कपड़े को हम डबल में फोल्ड कर लेंगे। दोनों पॉकेट हमारी एक साथ में कट होती हैं। और दोस्तों जैसे आपको और भी जैसे वीडियो की कटिंग चाहिए तो हमने अपने चैनल पर बहुत सारी वीडियो बनाकर अपलोड कर दी हैं, तो आप हमारे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में देख लीजिए, वहाँ पर आपको हर प्रकार की वीडियो मिल जाएंगी। तो वहाँ पर देखकर आप अच्छी तरीके से कटिंग करना सीख सकते हैं। तो दोस्तों आप हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक किया कीजिए। आपके एक लाइक से दोस्तों हमें मोटिवेशन मिलता है, हम आपके लिए ऐसी ही बेस्ट बेस्ट वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने इसको डबल में फोल्ड करके बिछा लिया है। फोल्ड करने के बाद दोस्तों इसकी जो हमें थैली रखना है यानी जो पॉकेट की गहराई रखना है, तो इस तरह से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। इसकी जो पॉकेट की गहराई रखेंगे वो हम रखेंगे छः इंच और प्लस हम आधा इंच का मार्जिन लेकर इस तरह से इसको फोल्ड कर लेंगे साढ़े छः इंच। इस तरह से फोल्ड करने के बाद दोस्तों हम एक बार इसको और फोल्ड कर लेते हैं। इसकी जो पॉकेट की लंबाई रखेंगे वो हम रखेंगे साढ़े तेरह इंच इस तरह से। और यहाँ से जो हम पॉकेट की चौड़ाई रखेंगे वो रखेंगे छः इंच। आधा आधा इंच हमारी जो है साइड है, जब हम इसको पॉकेट को बनाएंगे वो उसमें चला जाएगा, तो हमारी जो पॉकेट है वो बनकर पाँच इंच की तैयार हो जाएगी। मार्किंग करने के बाद दोस्तों इसकी भी हम कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारे पॉकेट की भी कटिंग हो गई है। एक बार हम आपको सारा खर्चा मिलाकर दिखा देते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने सारा खर्चा मिलाकर दिखा दिया है। हम आपको एक बार समझा देते हैं। ये हमारा फ्रंट का पार्ट है, ये बैक का है, ये हमारी बाजू है और ये हमारी पॉकेट है। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारे कुर्ते की कटिंग हो गई है। दोस्तों जिस तरह से हमने आपको समझाया है तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। फिर भी आपके मन में कहीं भी कोई भी डाउट है या कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या या व्हाट्सएप के ज़रिए हमें मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों आपके हम सारे कमेंट्स पढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा है? यदि दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।